बीते 29 जून को अर्ध रातरी डुमरी थानो छेतर के कुलगो से NH19 पर खड़े ट्रक की चोरी चोरों के द्वारा कर लिये जाने के जानकारी पुलिस को मिलने के उपरांद डुमरी अनुमंडल पुलिस ने 72 गंटे के अंदर ट्रक चोरी के मामले का उत्पेदन करते हुए चो कोरी में प्रयुक्तकार को बरामत कर गिरो के एक सदस्य को गिरफतार करने में सफलता पाई है पुलिस इसकांड में शामिल गिरो के अन्य सदस्यों को पकड़ने के लिए लगतार छापेमारी कर रही है सम्मंद में मंगलवार को डुमरी थाना में एक प्रयस वारता कर डुमरी स्दीपियो सुमेद प्रसाद ने जानकारी दी उन्होंने बताया कि मामले की गंभीरता को देखते हुए एसपी ने मेरे नेत्रितों में एक विश्य सनुसंधान टीम का गठन किया था जिसमें डुमरी पुलिस इंस्पेक्टर मनोज कुमार, डुमरी थाना प्रभारी, प्रिनन निम्या घाट, थाना प्रभारी, राना जंग पहादुर, पुवनी सुमन कुमार और रुपेश कुमार शामल थे बताया कि गठन होने के बाद टीम इस मामले के उत्भेदर में जुट गई, इसी दौरान पुलिस को चोरी में प्रयुक्त बी आर टू, बी क्यू, फोर सिक्स, सिक्स जीरो नमबर की सफेद रंग की, रेनॉल्ट, ट्राइबर कार के संबंध में, जी टी रोड पर लगे, सी अरिया पुर निवासी, सुबेस यादो के पुत्र बबन कुमार के खर छापे मारी करने पहुची, जहां से पुलिस ने बबन कुमार को हिरासत में लेते हुए, उसके पास से कार को बरामत किया, फिर बबन की निशान देही पर पुलिस ने जहानाबाद के एक स्थान पर च दिख्षक गिरिडी है उनके द्वारा एक टीम गढ़ित करके इसको त्वरित अनुसंधान करने के लिए टीम बनाया गया था और चुकि यह जीटी रोड का मामला था तो इसमें जो है कि त्वरित अनुसंधान के लिए टीम जो है वो तुरंत सारे टेकनिकल डीटेल्स को ले गया है उसमें अभी एक जो वेक्ति है इसको पकड़ा गया है बबन कुमार नाम है यह जहानाबाद बिहार करेने वाले हैं इनके अलावा और कुछ लोगों है की गरफतारी के लिए छापा मारी अभी चल रहे हैं कहां से यह जहानाबाद में अभी चापा मारी की गई है औ कुछी के आस-पास के शेत्रों में चापा मारी की जा रहे है और यह एक अंतराजिय वहान चोर का गिरो है जो की जीटी रूड पे अलग थलक पड़े जो वहान होते हैं उनको जो है सेंद लगा कर शूरी करता है कितने लोग सब इसमें सामिल थे अभी इसमें चार लोगों में बेतर तीब धंग से पार्किंग की जाती है उसको जो है यह निसाना बना का चोरी करता है तीनों अन्य जो है उसका अभी नाम पता चला है और प्रियर हो जाएगा उस दिल में यह क्लूप क्या थासत इंफोर्मेशन जो है कि जीटी रोड में बहुत सारे टेक्निकल हमा झाल